खाना हम इंसानों की लाइफ में बहुत महात्वपोन न होता है। किसी भी सोशल एक्टिविटी, रिलिजिस सेरिमनी, कोई भी इविंट में हम खाने की व्यवस्ता रखते है। काफी सालों से खाना हमारे एमोशन्स और कल्चर के साथ इंटर्ट्वाइंड है। इसलिए कंड़न ऊस्टा से अρेफी साथ और रची चांप आज आकर सब्सक्राइब को के बेल एकन को फ्रेस कीजिए। research theory के हिसाग से food cravings nutritional deficiency के कारण होती है जब बॉड़ी में magnesium, potassium, iron और folate की deficiency होती है तब हमें ऐसी कोई चीज खाने की इच्छा होती है जिससे deficiency कम हो जाए लेकिन हमें natural whole food से ज्यादा processed junk food खाने की इच्छा होती है जंग food में high fat और carbohydrate होते है जो natural food से नहीं मिलते जैसे कि अगर आपको chocolate खाने की इच्छा होती है तो उसका कारण है body में magnesium की कमी उसी तरह low blood sugar के कारण sugar या sweet जियादा खाने की इच्छा होती है यानि अपकी body में किसी चीज की कमी होती है वो पूरी करने के लिए कोई particular चीज खाने की इच्छा बढ़ती है कभी-कभी food cravings addiction के कारण भी होते है जैसे आपको चाई, coffee पीने की आदत है तो उससे caffeine addiction होता है इसलिए किसी दिन आप चाई या coffee ना पी लें तो caffeine के कारण cravings बढ़ती है जंक food खाने की cravings बार-बार हो तब obesity बढ़ती है यानि जंक food खाने से इंसान के body में fat, cholesterol बढ़ने लगता है इसके सिवा कुछ biological factors के कारण भी food cravings होती है जैसे की नींद पूरी ना होना, अपनी खाने की आदतों पे control ना होना, इससे भी process junk food खाने की इच्छा बढ़ती है तो अगर आप सबको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इससे like, share और subscribe जरूर कीजे और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद